नमस्कार दोस्तों, मैं Satpal Verma H S S अपने YouTube channel SP Talks में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो से पूर्व जो मैंने आपको एक वीडियो दी थी Compassionate Financial Assistance के बारे में, उसमें बताया था कि एलिजिबल फैमिली मेंबर कौन-कौन है। उसकी कुछ डेफिनेशन हमने चर्चा की थी, कुछ और बातें डिस्कस की थी, लेकिन उसमें मैंने कहा था कि वीडियो लंबा होने की वजह से अलग-अलग पार्टों में वीडियो मैं दे रहा हूं। तो आज की वीडियो का विषय है उसी की निरंतरता में कि Compassionate Financial Assistance की समय अवधि क्या है, कितने समय तक ये मिलती है, क्या इसकी राशि है, कितनी राशि में उपलब्ध कराई जाती है ये Compassionate Financial Assistance, और इसके ऊपर क्या-क्या भत्ते भी मिलते हैं, जैसे कि महंगाई भत्ता, हाउस रेंट इत्यादि, मेडिकल भत्ता इत्यादि इत्यादि। इन सब बातों की चर्चा आज के वीडियो में हम करेंगे। देखिए आप अपने स्क्रीन पर।
ये देखिए दोस्तों, वीडियो पार्ट टू किसका, Haryana Civil Services Compassionate Financial Assistance और अपॉइंटमेंट रूल 2019 पर जो हमारी सीरीज चल रही है, किस पर, Compassionate Financial Assistance पर। आज की वीडियो से पहले मैंने एक वीडियो दिया है जिसमें बताया था कि विडो या विडोवर फैमिली की डेफिनेशन में जो आते हैं उनके लिए फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलती है। वो कैसे मिलती है, वो प्रावधान मैंने पूर्व की वीडियो में आपको बताए थे और ये भी बताया था कि ये फैमिली में अन्य कैटेगरी के भी मेंबर हैं, फैमिली मेंबर डिपेंडेंट्स, उन पर प्रत्येक कैटेगरी के फैमिली मेंबर पर मैं आपको वीडियो डिटेल में दूंगा। लेकिन इससे पहले ये बताना जरूरी है कि ये फैमिली को जो Compassionate Financial Assistance मिलती है ये कितने समय के लिए मिलती है और इसके अमाउंट कितनी है, भत्ते कितने हैं इत्यादि इत्यादि। ये आज की वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं। ये कल की वीडियो में है, हमने फैमिली देखी थी कि फैमिली में फर्स्ट प्रेफरेंस किसका था, विडो और विडोवर का। तो आज ड्यूरेशन देखते हैं, क्योंकि ये ड्यूरेशन और अमाउंट सभी प्रकार की कैटेगरी के फैमिली मेंबर पर लागू होगी। रूल 6 में बताई है ड्यूरेशन, अवधि, इसकी सीमा अवधि कितनी है इस फाइनेंशियल असिस्टेंस की। तो ये बताया कि ये फाइनेंशियल असिस्टेंस जो है मिलती है किसको, एलिजिबल फैमिली मेंबर को। कब से, from the next day of death, जिस दिन से उसकी डेथ हुई या वो गुमशुदा हुआ जब आपने एफ आई आर लॉन्च कराई थी, परिजनों ने पुलिस में एफआईआर लॉन्च कराई थी कि इस तारीख से गुम है, उस तारीख से और रिपोर्ट आ गई नॉट ट्रेसेबल की वो, और या डेट ऑफ डेथ से तुरंत अगले दिन से ये लागू हो जाएगी, एडमिजिबल हो जाएगी एलिजिबल फैमिली मेंबर को। और कितने समय के लिए मिलेगी, अब इसको ध्यान से सुनो जरा कि यदि मृतक या गुमशुदा की आयु, मृतक या गुमशुदा की आयु डेट ऑफ डेथ या डिसअपियरेंस की डेट को यदि उसकी आयु 35 वर्ष से कम है, 35 ईयर से कम है, तो उसको कितने समय के लिए मिलेगी उसके परिजनों को? For a period of 15 year subject to eligibility. 15 साल तो मिलेगी, लेकिन जिस जिस कैटेगरी के फैमिली मेंबर की स, स, जो एलिजिबिलिटी है जब जब समाप्त होती रहेगी तब तब या 15 साल, विच एवर इज अर्लियर जो होगा वो होगा, क्योंकि एलिजिबिलिटी सीज भी हो जाती है। और दूसरा, यदि मृतक या गुमशुदा की आयु 35 ईयर से ज्यादा है लेकिन अभी वो 48 ईयर का नहीं हुआ है, तो कितनी है उसके लिए 12 साल है, for a period of 12 years और up to the date of, इसको ध्यान से सुनो जरा इस लाइन को, for a period of 12 years और up to day, up to the date of attaining the age of superannuation, सेवानिवृत्ति की तारीख या 60 साल की उम्र या 12 साल, कब से? डेट ऑफ डेथ से अगले दिन से। ये जो भी समाप्ति पहले होगी, whichever is earlier subject to eligibility, फिर वही आती है एलिजिबिलिटी के अनुसार जो भी डेट पहले होगी उस अवधि के लिए। दोबारा सुन लो, 12 साल या डेट ऑफ सुपरएनुएशन या 60 ईयर ऑफ एज या उसकी फैमिली मेंबर की एलिजिबिलिटी की डेट विच एवर इज अर्लियर, ये समय अवधि इसके लिए है। और तीसरी प्रकार कौन सी है? यदि मृतक या गुमशुदा 48 ईयर्स की आयु पार कर चुका है, 48 ईयर्स का हो चुका है, on the attaining age 48 years, 48 year का हो लिया तो कितने साल? For a period of 7 year up to the date of attaining the age of superannuation और 60 year whichever is earlier subject to eligibility. वही ये ऊपर जो बताई थी कि फैमिली मेंबर की एलिजिबिलिटी की तारीख या मृतक कर्मचारी की सुपरएनुएशन की डेट या उसकी 60 साल की आयु, क्योंकि 60 साल यहाँ इसलिए आया है कि ग्रुप डी और मेडिकल सर्विस के एम्प्लॉय जो हैं वो 60 साल पर रिटायर होते हैं। इसलिए इनमें जो डेट भी पहले आएगी उस डेट तक ये सीमा अवधि है किसकी, Compassionate Financial Assistance की। अब दोस्तों इसके बाद क्या है कि जिस दिन ये सीमा अवधि खत्म हो जाएगी, ये, ये जो है सुपरएनुएशन की डेट या 60 ईयर्स which ever is earlier, इसके बाद यदि मृतक कर्मचारी पर जब वो सर्विस में था, हरियाणा सिविल सर्विसेज Pension रूल 2016 यदि लागू होते हैं तो बाद में फैमिली Pension मिलने का भी प्रावधान है। कब? जब ये अवधि समाप्त हो जाएगी, on completion of tenure of Compassionate Financial Assistance, इसके पश्चात जब ये सारी की सारी अवधि समाप्त हो जाएगी उसके पश्चात उसको फैमिली Pension मिलने का भी प्रावधान है। अब दोस्तों आता है कि एमोलमेंट्स कौन से होंगे इसमें। एमोलमेंट्स वही है कि जब वो ड्यूटी पे था डेथ से पहले और जो तनख्वाह ले रहा था वो ही लेगा, वही तनख्वाह मिलेगी। कौन सी? Shall be equal to last drawn basic pay including special pay in lieu of higher time scale. कौन सी? जो उसकी लास्ट पे बेसिक पे ड्रान थी उसमें यदि कोई स्पेशल पे थी हायर टाइम स्केल के बदले में तो वो भी शामिल होगी। अन्यथा यदि कोई एडवांस या एडिशनल इंक्रीमेंट वो ड्रा कर रहा था या कर रही थी मृतक, तो वो शामिल नहीं होंगी। और दोस्तों जैसे कर्मचारी की एनुअल इंक्रीमेंट लगती है, ये ध्यान रखना, इस पर इंक्रीमेंट नहीं दी जाती। Compassionate Financial Assistance पर कोई इंक्रीमेंट नहीं मिल जात, मिलती। हाँ, हालांकि क्या कहा कि benefit of fixation of pay, refixation of pay, यदि कोई बनता है किसका, मृतक कर्मचारी या गुमशुदा कर्मचारी का डेट ऑफ डेथ से पहले का, तो वो दिया जा सकता है। और इसके अलावा यदि समय समय पर रिवीजन ऑफ पे स्केल होता है, जनरल रिवीजन, जैसे कि सातवें वेतन आयोग की अब हुई थी, यदि ऐसी कोई रिवीजन होती है सरकार के द्वारा पे स्केलों में और वो मृतक कर्मचारी की पे का भी रिवाइज करके इस एमोलमेंट्स को बढ़ा दिया जा सकता है, यदि वो जनरल रिवीजन हो, जैसे कि सातवें वेतन आयोग की है या कभी आठवां वेतन आयोग आए। अब इसके साथ दोस्तों बताया कि कंपनसेटरी अलाउंस और कम जो है Compassionate Financial Assistance के साथ कौन-कौन से मिलते हैं, उनको जरा ध्यान से सुनो। ये तो एमोलमेंट आगे ना बेसिक पे वाले, इसके अलावा क्या मिलेगा इस पर? डियरनेस अलाउंस, जितना भी फ्रॉम टाइम टू टाइम सरकार के द्वारा घोषणा होती है और कर्मचारियों की, ये भी मिलता रहेगा। फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस यदि उस मृतक कर्मचारी ने ऑप्ट किया है, यदि मृतक ने ऑप्ट किया है तो वो, और जो children education allowance subject to eligibility shall be admissible, और चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस भी एलिजिबिलिटी के अनुसार जो भी है कि दो प्रथम दो बच्चों का वो मिलता रहेगा। और house rent allowance, house rent allowance कितना मिलेगा? जितना मृतक कर्मचारी या गुमशुदा कर्मचारी ड्रा कर रहा था डेथ से पहले, उतनी अमाउंट दो साल तक दी जा सकती है। दो साल तक मृतक कर्मचारी के परिजनों को मिलेगी, या मृतक कर्मचारी का परिवार फाइनेंशियल असिस्टेंस लेते हुए जिस स्थान पर रह रहा है उसकी एडमिजिबिलिटी के अनुसार कई बार कम ज्यादा हो जाती है, या वो या ये जो मृत्यु से पहले ड्रा कर रहा था, विच एवर is less, इन दोनों राशि में से कौन सी कम होगी वो मिलेगी। इसके अलावा ये है कि यदि उसके पास सरकारी क्वार्टर था मृतक के पास, तो उसका परिवार रख सकता है to retain government accommodation if already occupied, पहले से ऑक्यूपाई है तो वो कब तक, दो साल की अवधि के लिए रख सकता है। कैसे? On payment of normal licence fee. जो नॉर्मल लाइसेंस फी मृतक कर्मचारी दे रहा था वो रेट उस रेट पर दी जाएगी। साथ में यहाँ एक बात और समझने वाली बात है, इसने कहा है कि नॉर्मल लाइसेंस फी यदि मृतक कर्मचारी पेनल्टी दे रहा था किसी भी सूरत में तो पेनल्टी वाला रेट नहीं लगेगा, जो नॉर्मल लाइसेंस फीस है वो रेट लागू होगा। चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस के बारे में बताओ, ऊपर बताया ना कि एडमिजिबिलिटी के हिसाब से, एलिजिबिलिटी के हिसाब से, तो यही कहा कि ये अब रूल 18 में, इसी रूलों में नीचे बता रहा हूं मैं, जो 18 में बताया गया वो मिलेगा। No other allowance including non practice allowance, यदि डॉक्टर हैं एनपी वगैरह भी नहीं मिलेगा, कोई और अलाउंस नहीं मिलेगा जो कि कर्म, मृतक कर्मचारी या गुमशुदा कर्मचारी ड्रा कर रहा था वो उसमें शामिल नहीं होंगे। और इसके बाद अभी चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस कैसे मिलेगा कि 10 जमा 2 तक दो बच्चों का जितना समय अवधि है मृतक कर्मचारी की, यदि वो जिंदा रहता और प्राप्त करता जितने समय के लिए, वो उतने समय के लिए मिल जाएगी। लेकिन ये किसको? मृतक कर्मचारी के परिजनों को सब्जेक्ट टू कंडीशन क्या है कि उसकी पति या पत्नी जो भी है the case में भी मृतक की एम्प्लाई ना हो किसी भी डिपार्टमेंट में हरियाणा सरकार के, स्टेट गवर्नमेंट के या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, कहीं भी जो है ना एम्प्लाई ना हो। और उसके बाद ये समावधि निकलने के बाद क्या होगा, up to degree level tuition fees और उसके बाद ट्यूशन फीस, लेबोरेटरी चार्जेस इत्यादि जो एक्चुअली पेड किए जाएंगे किसको, डिग्री लेवल तक के कॉलेज को, वो रिम्बर्स हो जाएंगे। तो ये दोस्तों चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस था। आप फिक्स मेडिकल अलाउंस की सुन लो। फिक्स मेडिकल अलाउंस समय समय पर जो सरकार के द्वारा निर्धारित किया जाएगा वो मिलेगा। और कंपिटेंट अथॉरिटी कल भी बताई थी हमने कि कंपिटेंट अथॉरिटी को सैंक्शन करने की हेड ऑफ डिपार्टमेंट है। यदि हेड ऑफ डिपार्टमेंट का अपना केस है, क्योंकि वो हेड ऑफ ऑफिस भी होता है, यदि उसका अपना केस है तो उसकी नेक्स्ट हायर अथॉरिटी करेगी। और छः महीने में एक बार जो फाइनेंशियल असिस्टेंस ले रहा है उसको अपना लाइफ सर्टिफिकेट देना होगा ऑफिस में आके, और इनकम सर्टिफिकेट देना होगा, जो कि कल बताया था हमने कि किसी भी गजटेड अफसर के द्वारा, गांव के सरपंच के द्वारा या म्यूनिसिपल काउंसलर के द्वारा अटेस्ट किया गया हो, या वो अपने हेड ऑफिस के पास भी आके पेश हो सकता है और उसमें हेड ऑफ ऑफिस उसका सर्टिफिकेट बना देगा। तो ये दोस्तों प्रावधान थे कि क्या रकम मिलेगी, कितनी अवधि के लिए मिलेगी। आज की वीडियो के बारे में ये सूचना आपको देनी थी।
तो ये देखा दोस्तों आपने कि Compassionate Financial Assistance मृतक कर्मचारी या गुमशुदा कर्मचारी के परिजनों को कितनी अवधि तक मिलती है, उसके क्या प्रावधान हैं, कौन उसकी कंपिटेंट अथॉरिटी है सैंक्शन करने की, उस पर कौन कौन से भत्ते मिलते हैं। आशा करता हूं आपको ये सब बातें समझ आई होंगी। फिर भी मैं आपको ये कहूंगा कि जो रूल हैं इनको दोबारा दोहराना आप लेकर के आपके कार्यालय से मिल जाएंगे या चीफ सेक्रेटरी की साइट पर पड़े हैं, वहां से आप ले सकते हैं। इनको अच्छी तरह पढ़िए और समझिए, और यदि कोई बात रहती है तो फिर पुनः मेरा वीडियो देख करके समझने की कोशिश करें। आशा करता हूं आपको ये वीडियो पूर्व की भांति सभी वीडियो की तरह बहुत अच्छा लगा होगा, आपको पसंद आया होगा। इसलिए मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, और अभी जो मेरे चैनल से जुड़े हैं जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो बेल आइकन का बटन दबा करके मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। दोस्तों, यहाँ मैं एक और बात बताना चाहता हूँ आपको जो जरूरी है कि मैं पहले भी आपको अपने वीडियो में बता रहा हूँ कि देखिए, कमेंट बॉक्स में आप केवल कमेंट करिए, क्वारियां मत लिखिए। क्वारियों के आपकी क्वारी आपको छोटी सी दिखाई देती है, लेकिन उसके पीछे एक बहुत बड़ी भूमिका होती है। जब तक वो सर्विस बुक के हिसाब से डिटेल ना सामने आ जाए तब तक उस क्वारी का जवाब नहीं दिया जा सकता। जैसे कि आप पे फिक्सेशन पर डालते हैं, और भत्तों पर डालते हैं, ACP पर डालते हैं। तो दोस्तों, यदि आपको अपनी समस्या का समाधान कराना है तो मेरे प्रत्येक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपना YouTube चैनल का ऑफिशियल मोबाइल नंबर दिया। आप उस मोबाइल नंबर पर ऑनलाइन कांटेक्ट करके मेरे से ऑनलाइन Expert Advice भी ले सकते हैं। दोस्तों, इन्हीं शब्दों के साथ नमस्कार।